Audio Jungle.
काफ़ी सारे लोग Counselling करके हमको पूछते हैं कि टेंशन से कैसे मुक्ति पाना, बहुत प्रेशर आ रहा है उससे कैसे मुक्ति पाना। तो उसके बारे में चलो आज बात करते हैं। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसनमुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला, पुणे, नागपुर, मुंबई यहाँ हमारे हॉस्पिटल से वहाँ प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ मनोविकार तथा व्यसनी लोगों को भर्ती करते हैं, उनका इलाज करते हैं। व्यसन मुक्त भारत और mental health फॉर एवरीवन, सबके लिए मानसिक स्वास्थ्य हमारा मिशन है। जब लोग पूछते रहते हैं कि टेंशन से कैसे मुक्ति पाए, वहां से कैसा फ्रीडम करेंगे, क्योंकि टेंशन तो हर एक को आता है और टेंशन के बिना तो जीवन ही नहीं है। टेंशन तो आएगा ही आएगा। हर व्यक्ति में टेंशन को फाइट करने की ताकत है, हर व्यक्ति में टेंशन में ना रहने की, मतलब रिलैक्स रहने की भी ताकत है या पावर है, वो कर सकता है। देखो बच्चा रहता है 2 साल का, 3 साल का, 4, उसको कहाँ टेंशन है, मस्त रिलैक्स है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे अलग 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 सब मुश्किलें दिमाग में आना शुरू हो जाती है। अलग अलग थॉट्स आएंगे, अलग अलग विचार आएंगे, ओपिनियंस आएंगे, सब बाहर के वातावरण से हमारे दिमाग में डाल दिया जाएगा, जवाबदारियां आती जाएंगी और फिर जो फ्रीडम है ना वो निकल जाता है। बच्चा जो हंसता खेलता है, कूदते रहता है, बड़ा आदमी होने के बाद में वो सब दब जाता है। सब stress के मारे, टेंशन के मारे दब जाते हैं। फ्रीडम नहीं रहने में, सेल्फ एक्सप्रेशन नहीं है और लोग ऐसे रहते हैं कि भाई कितना बोझा लेके चल रहे हैं। समझो कोई आदमी के पीठ के ऊपर 50 किलो का बोझा है तो वो कैसे चलेगा? वैसा लोग चलते रहते हैं, बोझा दिखता नहीं है कि भाई बोझा है करके। हमको ये देखना है कि भाई ये कैसा, हम उसको उसका कैसा सामना करेंगे, वो हमको देखना पड़ेगा कि उससे कैसे मुक्ति पाएंगे। बच्चों में एनर्जी होती है, बच्चों में देखो कितना कूदते खेलते हैं, शाम तक भी बस खेलते रहेंगे, थकेंगे नहीं। बच्चों को बोलेंगे ये मत करो वो मत करो, तभी भी वो करते जाएंगे। फुल एनर्जी रहती है बच्चों में। और आदमी बड़ा होने के बाद थक जाता है, थोड़ा कुछ हो गया तो शाम को बोले थकान हो गई, अभी मैं कुछ नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि पूरी एनर्जी ड्रेन हो जाती है। सब चिंताओं में, बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स को देख के, मुश्किलों को देख के, ऐसी जैसी एनर्जी, ऐसी मतलब खून निकाल दिया जैसा, ऐसी उसकी एनर्जी निकल जाती है। और उसका कैसा सामना करें? देखो काफ़ी सारे हमारे डिज़ायर्स है, बहुत सारे डिज़ायर्स है, बहुत सारी इच्छा है और पूरी करने के लिए आदमी भाग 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 रहा है और वो भागते भागते उसका सामना करते करते काफ़ी सारी मुश्किलें सामने आती है, उसको पार करना है, मुश्किलों का सामना करना है और जीवन जीना चालू है। सुबह से शाम तक भाग रहा है। इसमें उसको यदि पैसे का, मतलब फ्रीडम फ्रॉम फाइनेंस यदि उसको हो जाता है, फाइनेंशियल फ्रीडम मिलता है, तो काफ़ी सारे पैसे से जो चीज़ें खरीदी जा सकती है वो चीज़ें वो खरीदेंगे और उसको वो एरिया में कम से कम शांति रहेगी। तो हमको ये देखना पड़ेगा कि हमको आमदनी ठीक है कि नहीं, हमारी आमदनी अच्छी है कि नहीं। आमदनी हमारी अच्छी रहे तो हमको दिमाग में काफ़ी सारी शांति मिल जाती है। नहीं तो आमदनी के लिए आप मतलब 1 तारीख से लेकर 30 तारीख तक आपको 2 एंड मीट करना है, दो एंड जो है 1 to 30 वो आपको जोड़ने का है तो बहुत प्रॉब्लम है, फिर आप दौड़ते रहो। तो हमको ये देखना है कि फाइनेंशियल फ्रीडम कैसा मुझे मिलेगा, ताकि वो जो है ना दिमाग में नहीं रहना चाहिए मुझे। अब वो कैसा फाइनेंशियल फ्रीडम कैसा लेना, फाइनेंस एरिया कैसा बदलना है, उसमें कैसा बड़ा कुछ भी रिजल्ट कॉज करना, वो तो आपको अलग हमारे वीडियोस में देखने मिलेगा। दूसरा यह है कि हम चीज़ें जो खरीदते रहते हैं वो हम कर्जा लेके खरीदते हैं। हमको गाड़ी लेना है तो हम कर्जा लेके, मोबाइल लेना है तो कर्जा, कैमरा लेना है तो कर्जा।